तो दोस्तों आज सोलह जनवरी दो हज़ार तेईस बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर जो कि आज मार्केट में काफ़ी ज़्यादा चर्चे में था। तो चलिए एक एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एवेन्यू सुपरमार्ट यानी dmart. तो लास्ट सैटरडे हमने देखा था dmart का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट हुआ। उस टाइम पे क्योंकि मार्केट क्लोज था, आज जैसे ही मार्केट ओपन हुआ मार्केट में उसका इंपैक्ट देखने को मिल गया। सीधा सीधा शेयर क्लोजिंग दिया four point seven five percent गिरावट के साथ लगभग तीन हज़ार छः सौ अस्सी रुपये पे, जो कि लास्ट डे भी मैं आपको कहा था कि आज dmart के शेयर में थोड़ा बहुत कमज़ोर होने का चांस है, क्योंकि कंपनी का रिजल्ट तो ऑब्वियसली काफ़ी डिसेंट था, बट नेट प्रॉफिट के अंदर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे थोड़ा बहुत हमें गिरावट भी देखने को मिला। और लास्ट डे में आपको ये भी कहा था कि आज सुबह सुबह देखना जो ब्रोकरेज कंपनीज है वो अपना अपना रिकमेंडेशन देगा, टारगेट प्राइस देगा, कहीं कहीं ना कहीं उसके ऊपर भी मार्केट जरूर रिएक्ट करेगा। तो आज सुबह सुबह हमने देखा कुछ ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनीज है, कुछ डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनीज है जो कि आज dmart की शेयर को रिकमेंड किया और उसके साथ साथ अपना टारगेट प्राइस भी मेंशन किया। जैसे कि आप देख सकते हो जेफरीज ने जो कि टारगेट प्राइस दिया है dmart के अंदर तीन हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का। कहीं ना कहीं आज हमने देखा dmart का जो शेयर है इसी लेवल के आसपास पहुंचता हुआ नजर आया। नेक्स्ट अगर हम बात करें मॉर्गन एंड स्टैनली ने पहले तो काफ़ी बुलिश था, जैसे कि आप देख सकते हो टारगेट प्राइस दिया था चार हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये का। अभी अगर हम बात करें टारगेट को काफ़ी कट किया और कट करके थोड़ा नीचे टारगेट दिया तीन हज़ार आठ सौ तिरपन रुपये का। तो कहीं ना कहीं आज हमने देखा है कि dmart का शेयर इससे काफ़ी नीचे आ चुका है। नेक्स्ट अगर हम बात करें domestic brokerage companies Motilal Oswal की तरफ से भी यहाँ पे टारगेट प्राइस दिया है चार हज़ार पचास रुपये का, मतलब थोड़ा सा ऊपर टारगेट दिया, बट हाँ न्यूट्रल रेटिंग दिया, मतलब यहाँ पे बाई या सेल करने का रिकमेंड नहीं दिया, न्यूट्रल यहाँ पे रेटिंग दिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें जे एम फाइनेंशियल, तो जे एम फाइनेंशियल की तरफ से कोई टारगेट प्राइस तो नहीं दिया, बट सीधा से यहाँ पे आप देख सकते हो मेंशन किया कि नेक्स्ट पाँच साल के लिए या बोल सकते हो कि लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से इस शेयर में इन्वेस्ट करना और शॉर्ट टर्म पर्पस इसको अवॉइड करना, मतलब शॉर्ट टर्म का ये शेयर नहीं है, शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत वीकनेस हो सकता है शेयर के अंदर। तो सिंपल भाषा में लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे जाने की रिकमेंड दिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें नुवामा, तो आप देख सकते हो नुवामा की तरफ से भी जो टारगेट प्राइस अभी दिया है, टी पी मतलब टारगेट प्राइस दिया है चार हज़ार एक सौ तिरानबे रुपये का, तो कहीं ना कहीं ये ऊपर साइड में टारगेट दिया। H D F C securities की बात करें तो टारगेट बहुत ज़्यादा नीचे दिया भैया, तीन हज़ार का टारगेट दिया। I don't think कि तीन हज़ार इमीडिएटली पहुंचना पॉसिबल रहेगा, क्योंकि dmart का शेयर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। अब बात करेंगे क्या आपका आगे का रणनीति हो सकता है, ध्यान से समझना। अगर हम एक साल का चार्ट पैटर्न उठा के देखें तो dmart की शेयर हमने देखा था मई जून के टाइम पे जब मार्केट गिरा था कहीं ना कहीं बत्तीस सौ रुपये तक पहुंच गया था। उतना नीचे अभी आ, मुझे नहीं लगता कि जाना पॉसिबल है, बट हाँ साढ़े तीन हज़ार के आसपास शेयर जरूर आ सकता है। साढ़े तीन हज़ार का लेवल जो कि हमने शुरू में देखा था, आ, कोई एक ब्रोकरेज कंपनी से टारगेट दिया था। तो मैं यहाँ पे आपको बोलूँगा कि देखिए अगर आपका टारगेट लॉन्ग टर्म का है, जब शेयर साढ़े तीन हज़ार से लेकर तीन हज़ार पाँच सौ पचास इसी रेट के आसपास पहुंच जाएगा तो जरूर यहाँ पे आप लॉन्ग टर्म के लिए जा सकते हो। बट हाँ अगर शेयर ऐसा ना हो कि ऊपर की तरफ मूव करता है और शेयर ऊपर जो कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था पहले, वो हमने देखा था चार हज़ार, जो कि आज की डेट पे काफ़ी रेजिस्टेंस बन चुका है। ये लेवल ब्रेक करके जब शेयर ऊपर पहुंच जाएगा तब जाके इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। देखिए आखिर कंपनी अच्छी कंपनी है, एक छोटा सा बोल सकते हो मिस्टेक भी नहीं, बस ऐसा ही एक चीज़ के लिए, मतलब जो कि टैक्स एग्जाम्पशन लास्ट क्वार्टर में मिला था इस बार नहीं मिला, जिस वजह से हमने देखा नेट प्रॉफिट के अंदर थोड़ा बहुत गिरावट हुआ था क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। सिंपल भाषा में जिस वजह से जो शेयर के अंदर हमें गिरावट देखने को मिला आज की डेट पे। साथ साथ जो ये रिएक्शन आया ब्रोकरेज कंपनीज के थ्रू, ये भी थोड़ा बहुत यहाँ पे इंपैक्ट फला है। तो एवेन्यू सुपरमार्ट के अंदर मैं आपको बोलूँगा आपके पास अगर शेयर है लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें, नहीं है तो साढ़े तीन हज़ार नीचे की तरफ आपका बाइंग लेवल होगा, ऊपर की तरफ जब शेयर चार हज़ार के ऊपर फिर से पहुंच जाएगा तब बाई करना। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है Bajaj finance लिमिटेड। आज बहुत दिनों बाद हमने देखा कि Bajaj finance का शेयर फिर से अपना पुराना लेवल के ऊपर पहुंच चुका है, मतलब छह हज़ार के ऊपर, जो कि इसके पहले काफ़ी अच्छा यहाँ पे सपोर्ट मिला था, काफ़ी स्टेबल था। जैसे ही ये लेवल नीचे ब्रेक करके गया था तब हमने देखा था बार बार छह हज़ार के आसपास काफ़ी रेजिस्टेंस भी फेस किया। बट अच्छी बात यह है कि आज सुबह सुबह हमने देखा जैसे ही छह हज़ार के ऊपर पहुंचा और पूरा का पूरा ट्रेडिंग सेशन आज छह हज़ार के ऊपर ही था। एक दो टाइम मतलब कुछ सेकंड के लिए आप बोल सकते हो नीचे आने की कोशिश जरूर किया था, लेवल ब्रेक करने की कोशिश जरूर किया था। मतलब अच्छी बात यह है कि लेवल ब्रेक नहीं किया, उसके ऊपर ही जाके आज कहीं ना कहीं क्लोजिंग दिया। फिर से मैं आपको बोलूँगा Bajaj finance जैसे शेयर जो कि लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी है, यहाँ पे आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हो। और जिनके पास शेयर है, चाहे आपने सात हज़ार में बाई किया, साढ़े सात हज़ार में, साढ़े छः हज़ार में बाई किया, थोड़ा पेशेंस रखिए, कंपनी को टाइम दीजिए। ऐसा कोई भी आप बोल सकते हो एन बी एफ सी कंपनी बहुत सारा मार्केट में आएगा जाएगा, बट Bajaj finance का जो मार्केट कैप्चर है ना वो नेक्स्ट बीस से तीस साल तक कोई हिला नहीं सकता, इतना सॉलिड कंपनी परफॉर्मेंस करके बना लिया अपना मार्केट कैप्चर। तो जिस वजह से मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा आराम से यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए जा सकते हो। नेक्स्ट शेयर दोस्तों वरुण बेवरेज लिमिटेड। लास्ट एक महीने पे भैया हमने देखा था शेयर के अंदर मैसिव करेक्शन, ऑलमोस्ट सत्रह अठारह परसेंट गिर चुका था। तो आज शेयर सीधा सीधा छह परसेंट के ऊपर पहुंच गया, ठीक है, और उसके ऊपर ही जाके क्लोजिंग दिया लगभग बारह सौ के ऊपर जाके। तो बेसिकली हुआ क्या था कि शेयर तो लगातार गिरावट हो रहा था। अब देखिए एक बहुत बड़ा ब्रोकरेज कंपनीज है, उनको लगा कि यार इतना अच्छी परफॉर्म देने वाला कंपनी, इतना कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाला कंपनी, ये इतना ज़्यादा गिर रहा है। तो जेफरीज ने सोचा चलो ठीक है हम थोड़ा सा मदद कर देते हैं, थोड़ा बहुत रिकमेंड कर देते हैं तो लोगों को टारगेट वगैरह बढ़ा देते हैं। तो जेफरीज ने क्या किया, यहाँ पे लगभग पैंतीस छत्तीस परसेंट ऊपर टारगेट दे दिया। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये टारगेट कौन दिया, जेफरीज ने। साथ ही साथ बाइंग का रिकमेंडेशन भी दिया और जो ट्वेल्व मंथ्स मतलब नेक्स्ट एक साल का टारगेट प्राइस दिया एक हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये का। I think कि ये टारगेट बहुत ज़्यादा बोल सकते हो कि ठीक ठाक एकदम परफेक्ट, मेरे अकॉर्डिंग एकदम परफेक्ट टारगेट दिया, क्योंकि वरुण बेवरेज लिमिटेड जिस टाइप का कंपनी है या इसका रिटर्न्स का प्रोफाइल जिस टाइप का है, I think ये एक साल तो इन्होंने टारगेट दिया, बट छः से सात महीने या आठ महीने के भीतर भीतर जो वरुण बेवरेज का क्वालिटी है वो जरूर अचीव कर सकता है। और कहीं ना कहीं ये टारगेट दिया लगभग पैंतीस छत्तीस परसेंट ऊपर, मतलब जो फ्राइडे के दिन क्लोजिंग प्राइस हमें देखने को मिला था vbl का शेयर, उसके ऊपर बेस करके लगभग पैंतीस से छत्तीस परसेंट ऊपर का टारगेट दिया। और जिस वजह से आज हमने देखा कि शेयर ना केवल ऊपर की तरफ जंप हुआ बल्कि एक इंपॉर्टेंट लेवल जो कि बारह सौ रुपये के ऊपर जाके भी शेयर क्लोजिंग दिया लगभग छः परसेंट ऊपर। और शुरू से ही हमने देखा, शुरू से ही जैसे ये न्यूज़ आया सीधा सीधा शेयर ऊपर में चला और पूरा का पूरा ट्रेडिंग सेशन लगभग पाँच से छः परसेंट ऊपर में ट्रेड किया।
तो क्या वरुण बेवरेज के अंदर आपको इमीडिएट बाई करना चाहिए? तो डेफिनेटली यहाँ पे मैं इसके पहले भी बोला था कि वरुण बेवरेज हो गया, एच ए एल हो गया, इस टाइप की शेयर जितना गिरावट होने दे, मतलब हो रहा है होने दीजिए, वो आपके लिए भला है कि शेयर आज की डेट पे काफ़ी डिस्काउंट में मिल रहा है, क्योंकि कल जब ये जंप लग करेगा सीधा सीधा छः परसेंट दस परसेंट एकदम जंप करके निकल जाएगा, तो उस टाइम पे आप पकड़ नहीं पाओगे। जिस वजह से मैं अभी भी आपको बोल रहा हूँ कि ये शेयर लास्ट एक महीने पे हमने देखा था लगभग सत्रह अठारह परसेंट गिर गया था, मतलब आज की जो हाई है उसको छोड़ दीजिए, आप देख सकते हो लगभग उन्नीस परसेंट के आसपास गिर गया था। तो कहीं ना कहीं काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस में आपको मिल रहा है, इतना कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाला शेयर, तो यहाँ पे आप जा सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए आपके पास अगर शेयर नहीं है तो। अब चलेंगे दोस्तों last and final update, but उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। Astral दोस्तों, Astral के ऊपर लास्ट डे पे मैं आपको बोला था कि Astral के शेयर गिर सकता है, कमजोर काफ़ी हमें देखने को मिला, साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स भी ब्रेक करने का चांस है। आज हमने देखा सीधा सीधा साढ़े तीन परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया, ऑलमोस्ट जो दो हज़ार का इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था लास्ट कुछ महीनों से हमने देखा था इसी लेवल के आसपास कहीं ना कहीं यहाँ पे बार बार सपोर्ट मिला था Astral की शेयर को, वो लेवल ब्रेक करके फाइनली नीचे आ चुका है। तो उसके पीछे एक्चुअल रीज़न है जो कि लास्ट डे में मैं आपको इस कवर न्यूज़ को कवर किया था कि Astral का जो क्वार्टर थ्री का प्रेडिक्शन किया है शेर खान ने, ठीक है, तो शेर खान ने यहाँ पे जो प्रेडिक्शन किया उसके अकॉर्डिंग लगभग उनतीस पॉइंट आठ परसेंट के आसपास ईयर ऑन ईयर पे नेट प्रॉफिट गिरावट हो सकता है। तो जिस वजह से हमने देखा कि लास्ट क्वार्टर में भी सेम टू सेम हुआ था, मतलब अगर हम क्वार्टर टू की रिजल्ट की बात करें तो आप देख सकते हो सितंबर क्वार्टर में भी जो नेट प्रॉफिट था वो लगभग पचास परसेंट के आसपास हमें गिरावट देखने को मिला। इस बार भी अगर शेर खान के अकॉर्डिंग तीस परसेंट गिर गया तो ऑब्वियसली इंपैक्ट आपको नेगेटिव ही देखने को मिलेगा। बट बात यह कि कंपनी अच्छी कंपनी है, आज की डेट पे ये सारे जो चीज़ चल रहा है पीवीसी सेक्टर के ऊपर या Astral के ऊपर, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ Astral नहीं, पूरा का पूरा जो पीवीसी सेक्टर है यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं ये एक्सटर्नल इशूज़ की वजह से जिस वजह से मैं आपको बोलूँगा अभी थोड़ा सा रुक जाइए, क्योंकि शेयर बहुत इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक किया और उसके साथ साथ कहाँ तक गिरना मतलब गिरता है गिरने दीजिए, कंपनी का जब रिजल्ट आउट होगा उसके बाद ही सब कुछ ठीक ठाक करके आप इन्वेस्ट करने का प्लान करना। बट हाँ, आपके पास अगर शेयर है, आप हाई लेवल पे बाई किया था पहले, आज की डेट में लॉस में हो, तो गलती से लॉस में भी सेल मत करना, एटलीस्ट लॉस में निकलने वाला ये शेयर नहीं है, ठीक है। थोड़ा पेशेंस रखिए, कंपनी को टाइम दीजिए। बाकी दोस्तों आपको अगर कोई सवाल पूछना है मेरे से, कोई शेयर के बारे में पूछना है, कमेंट करके आप जरूर पूछ सकते हो। इस वीडियो के यहीं पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो अपस्टॉक्स जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।